जय हिंद दोस्तों, मैं Ranveer Singh स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का आपके परिवार math and GS classes में। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं और ये संख्या बात कर रहे थे नंबर है ना, तो इसका ये पार्ट टू हो जाएगा, ठीक है। यानी कि इससे पहले इसका मतलब हम लोग एक पार्ट और देख लिए जिसमें हम लोगों ने बात किया था कि प्राकृतिक संख्या क्या है, है ना, और पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं, पूर्णांक क्या होते हैं, और साथ साथ वर्गमूल है ना, पूर्ण वर्ग संख्या, पूर्ण घन संख्या, सम विषम, इन सब पे हमने हम लोगों ने बात किया हुआ था। अब जो है आगे जो बात करेंगे वो और थोड़ा सा महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि देखिए सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन पता है कहाँ होती है, परिमेय और अपरिमेय में। और परिमेय का मतलब यह नहीं कि सिर्फ हम ये बटे कर लें ठीक है वो अच्छी बात है, कुछ ऐसी भी हैं जो हम लोगों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करती हैं आमतौर पे। तो ये हम लोग इन, इन सबको हम लोग कंप्लीट करेंगे। और जैसे हम लोग संख्या संख्या के बारे में बात करें तो संख्या क्या होती है, संख्या वह गणितीय वस्तु है जिसका उपयोग हम लोग क्या करते हैं किसी भी चीज़ को मापने में, है ना, गिनने में या नामकरण में। तो ये नंबर का मतलब होता है संख्या का, ठीक है। तो छः सात प्रकार की संख्याओं को हम लोगों ने देखा हुआ था। आज हम लोग आगे बात करते हैं। और यदि आप पहली बार चैनल पर विजिट किए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए जिससे मिल सकेगा नोटिफिकेशन सबसे पहले। दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। और हाँ, इस वीडियो को आप देख रहे हैं तो इसके बाद उसको या उसको पहले देख के इसको, ठीक है, देख लीजिएगा, है ना, लास्ट में आपको मिल भी जाएगा बॉक्स बन के, तो वो क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। फिलहाल अब हम लोग शुरू करते हैं। देखिए हम लोग प्राकृतिक संख्याएं देख चुके थे हम लोग, पूर्ण संख्या, पूर्णांक, उसके बाद सम विषम भी हम लोगों ने देख लिया था, और वर्ग और क्यूब वाला भी। तो यानी कि अब हम कहाँ से शुरू करेंगे, भाज्य, ठीक है, कंपोजिट नंबर। तो आठ से शुरू करते हैं ना, सात आठ, हाँ इतना ही था। कंपोजिट यानी कि भाज्य संख्या। अब यहाँ से हमें अच्छे से समझना है, ठीक है। कंपोजिट नंबर, भाज्य संख्या। भाज्य संख्या का सीधा सा मतलब ये है, वो संख्याएं जिनका दो से अधिक, मैं लिख ही दे रहा हूं, जिन संख्याओं का या जिनका दो से अधिक क्या हो, गुणनखंड हो, वो क्या कहलाएंगी? भाज्य संख्याएं। जिनका दो से अधिक गुणनखंड हो वो संख्याएं क्या कहलाएंगी? भाज्य गुणनखंड। तो फॉर एग्जाम्पल, आपका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? एग्जाम्पल के लिए स्टार्ट करेंगे हम लोग चार से, यहाँ पे दो नहीं होगा, अभी समझते हैं दो कहाँ होगा, है ना। तो चार छः भी हो जाएगा, है ना। कहने का मतलब देखिए छः को क्या कर सकते हैं आप, ऐसे लिख सकते हैं ना, दो तीन एक छः, ये इसके जैसे दो दूनी दो तीन छः और छः एक कम छः, यानी कि कुल मिला के, और सिर्फ ये बनने लगे यदि तो वो संख्या क्या हो जाएंगी? अभाज्य संख्या। तो हम लोग भाज्य संख्या समझ रहे हैं, यानी दो से अधिक गुणनखंड होने लगे, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगी? ये सब सारी संख्याएं भाज्य संख्या में, कंपोजिट नंबर में आएंगी, ठीक है। अब आगे बात करें हम लोग अभाज्य संख्या, तो अभाज्य संख्या क्या हो जाएगी? इसका अपोजिट, ठीक है। अभाज्य संख्या है यानी कि उसको हम कहेंगे prime number, ठीक है। तो वे संख्याएं जिनका दो से अधिक ना हो, यानी कि सिर्फ दो ही गुणनखंड हो, क्या लिखना है? गुणनखंड, ठीक है, दो ही गुणनखंड हो, क्या कहलाएंगी? अभाज्य संख्या। कैसे? तो देखिए जैसे दो है, एग्जाम्पल पहले समझ लीजिए, एग्जाम्पल दो तीन पाँच और नौ नहीं होगा, मैंने कहा था ना जब हम लोग सात ग्यारह तेरह और सत्रह उन्नीस, ठीक है। और इससे बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछता है अभाज्य संख्या, पूछेगा एक से लेकर के पचास तक के और बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, prime number है। तो जिनका सिर्फ दो गुणनखंड हो, एक तो वो खुद से डिवाइड करें और ठीक है, और एक तो एक से। अब आप कहेंगे भैया एक क्यों नहीं ले लिए, तो एक, एक के लिए जो प्रश्न बनेगा इसको आप नोट कर लीजिए, है ना। एक के लिए जो प्रश्न बनेगा वो क्या बनता है, एक न तो भाज्य है और न ही अभाज्य है। एक ना तो भाज्य है और ना ही अभाज्य है, ठीक है। तो एक के लिए यह प्रश्न बनता है, ना तो अभाज्य है और ना ही भाज्य है। अब बात होती है दो, सबसे छोटी जो prime no है यानी कि abhajya sankhya है वो क्या हो जाएगी, दो हो जाएगी, ठीक है। सबसे छोटी abhajya sankhya दो होगी, क्लियर है? क्योंकि देखिए दो एकम दो, इससे ज्यादा आप कुछ नहीं कर सकते। अब भाई इसका तीन चार ऐसा अगर हम गुणनखंड कर लें तो वो चला जाएगा ऊपर, नहीं जा पा रही है ना, तीन भी नहीं जा रहा है, सात ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस। हाँ तो मैंने पूछा था कि अभी पूछता है इसे, यहीं से प्रश्न पूछता है कि एक से लेकर के पचास या सौ के बीच में कुल कितनी prime no है, है ना। तो हमें देखिए इसका कोई फार्मूला वगैरह नहीं है, ठीक है, हमें गिनना होता है और हम लोग गलतियां यही करते हैं। पचास के बीच में कहा तो हम लोग क्या करेंगे, तीन से एक भी ले लेंगे उसमें, ध्यान से समझिए, एक भी ले लेंगे और तीन से, तो चलिए एक ले लिए तो चलो बच गए, क्योंकि भाई गिन अंक की बात हुई तो एक जो है दो का जगह ले लेता है, चलो बचत हो गई। फिलहाल हम लोगों को कहाँ से चलना चाहिए, दो से, दो तीन फिर पाँच सात ग्यारह तेरह उन्नीस। फिलहाल मैं बता दूं पंद्रह होते हैं आपके पचास के बीच में, और पचास से सौ के बीच में दस और हो जाते हैं, आप जोड़ लेंगे टोटल पच्चीस हो जाएंगे। कौन सी संख्या है, सौ के बीच में prime no, ठीक है। आप इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, इसको गिनना ही है, तो गिनते चले जाइए। तो फिर तेईस तक जाएंगे हम लोग, और अब ये आपको दिख नहीं रहा होगा मुझे उम्मीद है। तेईस के बाद फिर हम लोग कहाँ चले जाएंगे, और सत्ताईस भी कटता है, उनतीस नहीं कटता है, उनतीस के बाद इकतीस, इकतीस के बाद और सैंतीस भी नहीं कटता है कभी, है ना। और फिर इकतालीस, तैतालीस, कितने हो गए भाई, सैतालीस, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, एक कोई कोई छूटा है, कौन सा छूट सकता है भाई, चलिए देख लीजिएगा, फिलहाल ये याद कर लीजिएगा, ठीक है। कोई ना कोई छूट गया है बीच में। तो ये हो गया हमारे bhajya sankhya कंपोजिट नंबर, जिनका दो से अधिक गुणनखंड हो, और इधर अभाज्य संख्याओं में जिनका मात्र दो गुणनखंड होता है, एक तो वो खुद होती हैं और एक तो महोदय एक होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे छोटी जो abhajya sankhya होगी वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी आपकी दो, और एक जो है ना तो भाज्य है और ना ही abhajya sankhya, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग यहां तक आ गए हैं तो अब सह अभाज्य संख्याओं को समझ लें, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है ये जो है, आमतौर पे समझने में सबको दिक्कत होती है। सह abhajya sankhya, ठीक है, co prime number. Co prime number में क्या है, सह abhajya sankhyaओं में इसकी परिभाषा क्या याद रखना है, बाकी दुनियादारी सब भूल जाइए, सीधा कहिए कि इसका जो है एचसीएफ कितना आएगा, एचसीएफ एक ही आएगा। ठीक है, इसका एचसीएफ कितना आएगा, एक, बाकी कुछ नहीं। हमें क्या है, महत्तम समापवर्त्य हमें देखना है, तो मात्र एक आना चाहिए, बाकी कुछ से मतलब ही नहीं है, बस इतना याद कर लीजिए। बाकी देखिए जैसे मैं अगर करूं एक दो भी क्या हो जाएगा, सह अभाज्य संख्याएं हैं, ऐसा पूछता है। फिर उसके बाद तीन और चार हो जाएगा। अब यहाँ पे आप कुछ भी लिख लीजिए, चार और पांच लिख लीजिए, है ना, तेईस और पच्चीस लिख लीजिए, पच्चीस और छब्बीस लिख लीजिए। भाई इनका आ, मासा निकालें तो एक ही आना चाहिए, है ना, महत्तम समापवर्त्य एक से अधिक ना आए, क्या कहलाएंगी, सह अभाज्य संख्याएं। ठीक है, तो ऐसे आप लिख सकते हैं, यानी कि अब यहाँ पे 102 करेंगे तो पक्का मासा बदल जाएगा, है ना, दो आने लगेगा, चार आने, जो भी आने लगेगा बढ़ जाएगा, एक नहीं आएगा। यदि एक आ रही है जब तक, तब तक हम कहेंगे ये सह अभाज्य संख्याएं हैं। ठीक है, तो आगे अब हम लोग बात करें, अब हम लोग पहले बात कर लेते हैं परिमेय और अपरिमेय। सबसे ज्यादा कंफ्यूज करने वाला समस्याएं इसी में होती हैं, सबसे ज्यादा कंफ्यूज यही करते हैं। तो परिमेय और अपरिमेय, ये बात समझ में आ गई। और ये थोड़ा सा इस समय कैसा लग रहा है लाइट वगैरह, आप कमेंट करिएगा, बड़ी परेशानी है। बात है ना, ये बोर्ड जो है ऐसा, शायद यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा बहुत दिख रहा हो और ज़्यादा लाइट, जैसे जहाँ पे लाइट लगती है ना तो वो अगर कैमरे के आसपास में आए तो वो रिफ्लेक्ट बहुत ज़्यादा करता है। ये जो है बोर्ड रिफ्लेक्शन ज़्यादा करता है। एक, एक और है बोर्ड मेरे पास, तो वो वाइट बोर्ड है, ये तो हम कहें येलो बोर्ड हो जाएगा, उसमें रिफ्लेक्शन इतना ज़्यादा नहीं है वाइट बोर्ड में, चूँकि ये इसकी पता नहीं ये माइका इसका क्या है कैसा है, तो इसमें रिफ्लेक्शन ज़्यादा है, फिर मैं समस्या में फंस जाता हूँ, है ना। और कोशिश कर रहे हैं, आप लोग कमेंट करेंगे इस समय ये कैसा लग रहा है, है ना, और इम्प्रूवमेंट करना है क्या करना है, ठीक है, क्योंकि ये बोर्ड ही इस तरीके से है और जो वाइट बोर्ड है वो छोटा है, थोड़ा मज़ा नहीं आता है ना। तो ठीक है, देखते हैं और आप बताइएगा कैसा लग रहा है फिलहाल। और आगे हम लोग बात कर रहे थे, अब आ, बात करेंगे किस पे, parimay sankhya.
वास्तव में ये रुलाते हैं, तब नहीं जब हमें सॉल्व करना हो कि ये परिमेय है परिमेय, तब जब पूछ ले कि कौन सी परिमेय संख्या है और कौन सी नहीं है। ठीक है, तो परिमेय sankhya ki paribhasha तो सभी जानते हैं, इसका जो टर्म्स है ऐसे होना चाहिए, पी अपान क्यू के रूप में होना चाहिए, और जहां पे क्यू बराबर जीरो नहीं होना चाहिए, है ना, Q is equal is equal to not is equal to zero. ठीक है, तो जो क्यू है वो जीरो के बराबर में ना हो, क्या कहलाएगी, परिमेय संख्या कहलाएगी। ठीक है भैया, अब पूछेगा, अब जब जरा मैं ही पूछ रहा हूं कि देखिए इसमें से कौन सी परिमेय संख्या नहीं है, तो परिमेय संख्या नहीं होने का मतलब मैं लिख दूं चार, देखिए मान लेते हैं चार ऑप्शन मिल रहा है, पाँच, चार बटे पाँच, जीरो, इसमें से कौन सी परिमेय संख्या नहीं है ये हम लोगों को बताना है। ठीक है, तो क्या होगा इसमें से, ऐसा कौन सा आंसर है, तो इसमें से ऐसा कोई आंसर ही नहीं है, क्योंकि ये सारी की सारी परिमेय संख्या का ही एग्जाम्पल है। ठीक है, जीरो भी ध्यान से समझिए, तो यहाँ परिमेय संख्या क्या हो जाएगी, जीरो भी हो जाएगी, और जीरो नीचे नहीं होना चाहिए ना, ऊपर थोड़ी कुछ का है, ऊपर जीरो हो सकता है, नीचे एक है, नीचे एक है, यहां भी है। ठीक है, ये बड़ी समस्या है, कैसे इसको फेस किया जाए, है ना। तो ये समझ लीजिए कि सारे अंक जो है वो क्या होते हैं, परिमेय संख्या होते हैं, जिसमें जीरो भी सम्मिलित है, है ना, और कौन सी अपरिमेय संख्या, दोनों को एक साथ नहीं देखेंगे तो समस्या हो जाएगी। अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या में क्या करेंगे, सेम परिभाषा ऐसा ही कुछ होता है, है ना। उसमें क्या है, हम सीधा ये नहीं कहेंगे कि आप पी अपान क्यू में ना, सीधी सी बात है, ये ध्यान से देखिएगा, उसमें कुछ ऐसा अंडर रूट में मामला होने लगेगा, और यदि उसमें ऐसा भी है कुछ तो भी हम क्या कहेंगे, वो अपरिमेय संख्या ही है। रूट वगैरह में आने लगे तो हम कह सकते हैं, बड़ा कंफ्यूजन रहता है वास्तव में, बड़ी समस्या रहती है। तो जैसे फिर हम कह लें अल्फा, बीटा, गामा, है ना, पाई भी आएगा, पाई भी इसी में आएगा। ठीक है, हालांकि एक्चुअल में इसका मान बाईस बटे सात होता है, लेकिन फिर भी ये किस में आएगा, अपरिमेय संख्या में। तो ऐसे बहुत सारे आपको चीजें मिलेंगी जो जाननी जरूरी है। वास्तव में सोचने वाली बात है ना कि वास्तव में हम लोग को दुखी कौन करता है, सबसे ज्यादा यही करता है। और उसके बाद अगर मैं अब जब चूंकि मैं कह रहा हूं कि तेरह प्रकार के हम लोग देख लेंगे, तो देखते हैं भाई और क्या हम देख सकते हैं। वास्तविक संख्या, रियल नंबर, वास्तविक संख्या है, इन दोनों के इन दोनों समूहों का योग होता है, ठीक है। ये दोनों मिला लीजिए, वो क्या हो जाएगी, वो वास्तविक संख्या होगी, ठीक है, जिसमें ये सारे हो जाएंगे, ठीक है। तो वास्तविक sankhya kya hoti hai, जो परिमेय और अपरिमेय दोनों संख्याएं होती हैं, उन दोनों को हम वास्तविक संख्या के अंतर्गत ले लेते हैं। अवास्तविक संख्या भी होती है, है ना, इतना ज्यादा कोई मतलब इसका है नहीं, नंबर तो बढ़ रहा है, इसे क्या मतलब। अवास्तविक बात करने, अवास्तविक में ये चीजें क्या होने लगेंगी, माइनस में, माइनस का अंडर रूट पाँच, माइनस का अंडर रूट तीन, माइनस का अंडर रूट सात, ये सब चीजें आने लगे, ये अवास्तविक संख्या होने लगेंगी, यानी कि आभासी, है ना। जैसे हम लोग जब किसी दर्पण या लेंस में जब कोई दर, प्रतिबिंब बनता है तो जहाँ माइनस में बनता है तो हम लोग क्या कहते हैं, वो वास्तविक, हाँ ये तो वास्तविक, फिर वो आभासी होने का मतलब पॉजिटिव आता है, वो अलग हो जाएगा, फिर कोई मतलब नहीं होगा फिर, है ना, अभी गलत होने लगेगा मामला। फिलहाल हम लोग अवास्तविक वास्तविक समझ लिए आप लोग, परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या। अच्छा, किसी को ऐसा तो कंफ्यूजन नहीं हो रहा है कि धन पूर्णांक या ऋण पूर्णांक क्या है, है ना। हम लोग पूर्णांक बात किए थे तो देखिए मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जो पूर्णांक होते हैं वो कैसे होते हैं, पूर्ण जो पूर्ण पूर्ण संख्या जो होगी, पूर्ण संख्या जो होगी वो कैसी होगी, वो शुरू हो जाएगी एक से, एक दो तीन, ठीक है, ये पूर्ण संख्या होगी। लेकिन मैंने कहा था पूर्णांक जब शुरू करेंगे, सॉरी जीरो भी सम्मिलित होगा पूर्ण संख्या में, ठीक है। प्राकृतिक संख्या एक से शुरू होती है, तो पूर्णांक पूर्णांक जो हो जाएगा, पूर्णांक संख्या वो ऐसे मैंने बात की थी माइनस से भी शुरू हो जाएगा, ठीक है, ऐसे। लेकिन अगर इसको हम दो भागों में बांट लेते हैं, इस इसका जो है सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, इसलिए मैं इसको बाद में और बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये पहले वीडियो में हम लोगों ने देख लिया था। इसमें हम कहते हैं धन पूर्णांक, तो उल्टा लग गया, ठीक है, यानी ये वाला पार्ट क्या होगा, धन पूर्णांक होगा। क्या बता रहा हूँ यार, ऋण पूर्णांक, ठीक है, तो ऋण पूर्णांक और धन पूर्णांक, ठीक है। तो ये समझ रहा है कि धन पूर्णांक और ऋण पूर्णांक, ये जो पूर्णांक पूर्णांक संख्या होती है वो दो भागों में बांट ली जाती है। तो बस माइनस वाला है भाई, ऋण पूर्णांक होगा, ये तो इतना कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो अब मैं बात करूं यदि कि थोड़ा सा परिमेय और अपरिमेय में कि किसी को जब सॉल्व करते हैं हम लोग सवालों को, तो उसमें कैसे क्या होता है। देखिए, जब हम लोग परिमेय परिमेय प्लस परिमेय अगर करें तो हमें क्या प्राप्त होगा, परिमेय संख्या ही प्राप्त होगी। ठीक है, परिमेय प्लस परिमेय परिमेय संख्या प्राप्त होगी, परिमेय गुणित परिमेय परिमेय संख्या ही प्राप्त होगी। लेकिन एक कोई परिमेय हो और एक अपरिमेय हो, ठीक है, क्या हो रहा है यार, एक अपरिमेय हो तो यहाँ पे क्या प्राप्त होगी, अपरिमेय संख्या प्राप्त होगी। ठीक है, वहीं पर एक, हाँ ठीक है, उनका गुणा कर लेंगे और क्या, बस यहीं पे एक परिमेय और एक अपरिमेय से यदि हम लोग गुणा कराएं तो भी हमें क्या प्राप्त होगी, संख्या अपरिमेय ही प्राप्त होगी। ठीक है, तो ये सब चीजें मतलब परिमेय संख्या ऐसे सॉल्व करेंगे हम लोग। कुछ भी मान लीजिए यदि आप यहाँ पे दो प्लस दो बटे तीन ले रहे हैं तो जब सॉल्व करेंगे हम लोग तो क्या करेंगे भाई, इसको सॉल्व करेंगे तो आठ बटे दो तीन ही आएगा, तो अभी भी ये परिमेय संख्या के रूप में ही है। गुणा कराएंगे तो दो दूनी चार बटे तीन, अभी भी ये परिमेय संख्या के रूप में ही है, है ना। लेकिन जब एक अपरिमेय मिल जाए यानी अंडर रूट वगैरह में, तो जब सॉल्व करेंगे तो ये भी बेचारा अपरिमेय में असहाय हो जाएगा, अपरिमेय में चला जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, और यदि आपने चैनल पर पहली बार विजिट किया हुआ है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ ही साथ नोटिफिकेशन यानी कि यहाँ पे घंटा होगा उसको दबा दीजिए, है ना, जिससे मिल सकेगा नोटिफिकेशन सबसे पहले, और उस पर उस पर भी आपको ऑल पे क्लिक करना है। ठीक है, तो तीन घंटियाँ बन के आएंगी तो उस पर ऑल पे क्लिक कर लीजिए, जिससे जब भी वीडियोस अपलोड होंगे तो आपको नोटिफिकेशन लेटेस्ट मिलता रहेगा। और Maths में इसके बाद अब हम लोग थोड़ा सा एडवांस Math में चलेंगे, है ना। एडवांस Maths के सवाल, कुछ सवाल आ, मुझे प्राप्त हुए हैं ना, बच्चों ने भेजा हुआ है, तो आ, ऐसे सवाल हैं जिन्हें समझना बहुत ज़रूरी है, और एसएससी सीजीएसएल और उसके मेंस में भी बनता है ऐसे प्रश्न। ठीक है, तो वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में या जब भी नेक्स्ट Maths का आएगा तो वही आने वाला है। ठीक है, तो उनको सॉल्व करेंगे बड़ा आसानी से, और ऐसे तो बहुत टाइम लग जाता है उसको। ठीक है, फिलहाल जब वो लेके आएंगे तो उसके बारे में बात करेंगे। <clears throat> फिलहाल ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, और वीडियो को लाइक कर दीजिए प्यारा सा, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, और फिर ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।